बताएं अनिल जी।
Tata Steel के फ्यूचर्स में खरीदारी करने की राय है। एक सौ बहत्तर के स्टॉप लॉस से खरीदिए, 178, 180 और एक सौ बयासी के टारगेट के। दमदार परफॉर्मेंस आई है Tata Steel की तरफ से। यूरोप का जो नुकसान था थोड़ा सा कम होता हुआ दिखा है। प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी है। <coughs> सबसे बढ़िया बात है कि <coughs> साल दर साल नौ परसेंट वॉल्यूम बढ़े हैं, तिमाही दर तिमाही ग्यारह परसेंट वॉल्यूम बढ़े हैं। आ, अभी एक बजे कॉन कॉल भी है, वो भी जरूर सुनिएगा। लेकिन इन नंबर्स के दम पर थोड़ी तेज़ी बन सकती है। हालांकि तीन महीने में पच्चीस परसेंट स्टॉक चला है, लेकिन पिछले हफ्ते भर में स्टॉक वहीं का वहीं है। वैसे बावन हफ्तों के ऊपरी स्तरों के आसपास ही एक सौ सतहत्तर का लेवल है, एक सौ पचहत्तर पे आप बंद हुए हैं। थोड़ी तेज़ी बन सकती है, नया बावन हफ्तों का हाई लेवल बना सकता है टाटा मोटर्स। एक सौ अठहत्तर, एक सौ अस्सी, एक सौ बयासी के टारगेट के लिए खरीदारी करने का मौका है। दूसरा है Cummins का फ्यूचर, ये है दमदार रिजल्ट। कैपिटल गुड्स कंपनी में कमाल ही हो रहा है अभी, मतलब और एक के बाद एक परफॉर्मेंस, नो डाउट महंगे बहुत है, अनाप शनाप महंगे हैं, लेकिन क्या करेंगे, महंगा था महंगा है महंगा रहेगा, वैसा वाला हाल है।
बहुत बढ़िया आ रहे हैं सर।
तीन हज़ार सात सौ सत्तर स्टॉप लॉस का लेवल है, तीन हज़ार आठ सौ पचानवे, तीन हज़ार नौ सौ तीस, तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर, ये तीन लेवल है फ्यूचर्स की दे रहा हूँ। स्ट्रॉन्ग रिजल्ट है हर एक पैरामीटर्स पे। ऑपरेशनल परफॉर्मेंस इंप्रेसिव नहीं, बहुत ही इंप्रेसिव है। आमतौर पर इनकी चौथी तिमाही ढीली रहती है और तीसरी तिमाही रहती है सबसे बढ़िया, उसमें सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस। तो अगर आप साल दर साल देखोगे तब तो ज़बरदस्त है ही नतीजे, लेकिन तिमाही दर तिमाही गलती से देख लो आप तो सबसे बढ़िया तिमाही जो पिछली उससे भी बढ़िया परफॉर्मेंस है।
रोल अलग। हाँ।
तो मतलब ये तो इनके लिए ड्रीम क्वार्टर है एक तरह से। मुझे लगता है चार पाँच परसेंट की तेजी तो बननी चाहिए। थोड़ा सा दस बजे कौन कॉल है सुन लें, अगर मैनेजमेंट और अच्छा बोल दे तो ये कमाल भी कर सकता है। थोड़ा मैनेजमेंट सावधान रहे तो फिर थोड़ी गैप से खुलने के बाद हल्का हो सकता है, बट चांसेस ज़्यादा इस तरफ है कि ये बढ़े। दिक्कत एक ही कि तीन महीने में तैंतालीस परसेंट भागा हुआ है स्टॉक, अच्छे रिजल्ट हैं, लेकिन यही हाल एबीबी का थे, यही हाल सीमेंस का था, सब भागे हुए थे फिर भी भाग गए, है ना। सो कैपिटल गुड्स में मंदी तो है नहीं, अब तेजी कितनी होती है वही देखना। अच्छे नंबर। जीएमआर एयरपोर्ट कैश में खरीदिए, दो रीजन से, एक तो अफोर्डेबल है कैश में सौ से नीचे का, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा रीजन है कि आज ही ये बैन में पधारे हैं, <laughs> तो सुस्वागतम है।
हम्म। जी। हाँ। राइट। जी।
तो रिजल्ट के एक दिन पहले बैन में घुस गया है। रिजल्ट्स उम्मीद से बेहतर है हर एक पैरामीटर पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्जिन्स बहुत बढ़िया इंप्रूव हैं, हालांकि हमारी उम्मीद भी इकतीस परसेंट के मार्जिन की थी, लेकिन फिर भी साढ़े तेरह परसेंट से जो मार्जिन बढ़कर साढ़े तैंतीस परसेंट आए हैं वो बहुत ही इंप्रेसिव है। जीएमआर मुझे लगता है स्टॉक एक्शन में रह सकता है। एटी नाइन, नाइन्टी और नाइन्टी टू तीन लेवल्स के लिए आपको करनी है खरीदारी। रहा बाटा फ्यूचर्स, नंबर्स देख के मन होता है कि इसको बाय कॉल दे दूं,
हम्म।
मैं फिर कहता जाने दो यार।
<laughs> परफॉर्म नहीं करता ये स्टॉक।
हम्म, दिल और दिमाग में बड़ी कश्मकश है।
जी।
हम्म, दिल कहता है दे दो बाय कॉल, दिमाग कहता ना मत दो। तो हम सिर्फ देंगे सपोर्ट और हायर लेवल। सपोर्ट लेवल है 1350, इसके नीचे कमज़ोर होना शुरू करेगा। हायर लेवल है 1400, इसके ऊपर मजबूत होना शुरू करेगा। ये बाटा के लिए लेवल, बट नंबर ठीक है, बेहतर है। ऑपरेशनल परफॉर्मेंस अच्छी आई है, 24 नई फ्रेंचाइजी इन्होंने जोड़ी भी है। मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट है आगे की डिमांड को लेकर भी। फिर भी नेट नेट आप मुझे पूछेंगे तो बायस पॉजिटिव साइड पर रहना चाहिए। कैंपस कल रिजल्ट्स के बाद अच्छा भागा है, डिमांड रिवाइवल के संकेत बाटा में भी आ रहे हैं, मार्जिन तो मेरे ख्याल से थोड़ा मजबूत हो सकता है।
जी।
सबसे बढ़िया बात इस स्टॉक के लिए कि न ये हफ्ते भर में चला है, न तीन महीने में चला है, न बारह महीने में चला है।
हम्म। Correct sir. हम्म।
तो मैं अगर आप मुझे एक डायरेक्शन पूछेंगे तो मैं पॉजिटिव साइड पर हूँ बाटा में। और हो सकता है आज ये सरप्राइज देने की कोशिश करें। अंडर ओन्ड है, हेटेड स्टॉक है, अंडर परफॉर्मर है, और अगर इन सब चीज़ों के बीच में अगर बाजार अगर थोड़ा भी ठीक होता ना, मैं पक्का बाय कॉल देता था। तो कम से कम इसको शॉर्ट करने की गलती बिल्कुल भी मत करिए, मौका मिले नीचे तो लीजिएगा ज़रूर।
ऑल।